नमस्कार, जय हिंद दोस्तों। दोस्तों मैं हूं अंकित मिश्रा और आप देख रहे हैं EXAM तक। और आज के इस वीडियो में हम लोग उत्तर प्रदेश के पीईटी EXAM के बारे में बात करने वाले हैं कि इसका रिजल्ट कब तक जारी होगा, अलग अलग कैटेगरी के लिए इसकी कट ऑफ कितनी बनने वाली है। जैसे आप जनरल की बात करते हो, बीसी, एससी, एसटी, तो इनकी कट ऑफ हम आपको बताने वाले हैं। हंड्रेड परसेंट एग्जैक्ट सटीक कट ऑफ पे बात करने वाले हैं। अगर उतना स्कोर आपका बन रहा होगा तो निश्चित तौर पर लेखपाल परीक्षा की तैयारी आप शुरू कर दीजिए। अच्छा, लेखपाल से याद आया कि भाई लेखपाल का नोटिफिकेशन कब तक आएगा, इसके लिए योग्यता क्या रहने वाली है और इसकी परीक्षा कब तक होगी, इसके ऊपर भी आज के इसी वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं। वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है, इसलिए वीडियो को कर लीजिए लाइक और चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब, क्योंकि यहाँ पर इसी तरीके से वीडियो मिलते रहते हैं। सबसे पहले बात करते हैं कि पीटी EXAM जो हुआ है इसके अलग अलग कैटेगरी की कट ऑफ कितनी बनेगी। सबसे पहले बात करते हैं आपके जनरल और ईडब्ल्यूएस के लिए। तो भाई जान लीजिए कि इसकी जो कट ऑफ बनने वाली है ये लगभग आपके 63 से लेकर 65 के मध्य अगर आपका स्कोर बन रहा है तो आपका इस बार चयन कोई नहीं रोक सकता है, ठीक है। आगे बात करते हैं, आप क्वालिफाई हो जाएंगे। ओबीसी की बात करते हैं, इनकी जो कट ऑफ बनेगी ये 60 से लेकर 63 के आपके बीच में रहने वाली है लगभग ओबीसी की कट ऑफ। और एससी एसटी कट ऑफ की बात करते हैं तो इनकी कट ऑफ लगभग रहने वाली है आपकी 55 से लेकर सत्तावन के बीच में, ठीक है। ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है। अच्छा, इतनी कट ऑफ क्यों हाई रहेगी सर? तो इसका एक मेन कारण है कि भाई आपके पीटी EXAM से लेखपाल के लिए केवल 15 गुना छात्रों को बुलाया जाएगा। 15 गुना का मतलब होता है आपके एक लाख बीस हज़ार, कितना आपके एक लाख बीस हज़ार बच्चों को बुलाया जाएगा। तो भाई लगभग 18 लाख बच्चों ने परीक्षा दी है जिसमें एक लाख बीस हज़ार ही बुलाए जाएंगे। तो भाई आपके बहुत सारे यहाँ पर छात्र छात्र हैं जो छट जाएंगे, इसलिए आपकी कट ऑफ इतने के आसपास लगने वाली है। ये इंपॉर्टेंट बात है। चलिए आगे बात करते हैं कि भाई अब आपके पीटी का रिजल्ट कब तक आएगा। भाई पीटी का जो रिजल्ट है इसी अक्टूबर महीने के लास्ट वीक में, यानी कि आपके 27-28 अक्टूबर तक जान लीजिए, या फिर अगर ऐसा नहीं हो पाता है तो नवंबर के फर्स्ट वीक में आपके इसका रिजल्ट 100% आपके आ जाएगा नवंबर के फर्स्ट वीक में। तो भाई इतना समय आपके लगने वाला है, ठीक है, ये जान लीजिए, काफ़ी इंपॉर्टेंट बात है, ठीक है। तो आपके ज़्यादा समय नहीं रिजल्ट में भाई। अब बात करते हैं कि लेखपाल का नोटिफिकेशन कब तक आएगा। भाई लेखपाल का नोटिफिकेशन भी नवंबर महीने में ही आ जाएगा और नवंबर महीने के लास्ट वीक में आपको इसका आपके लेखपाल का नोटिफिकेशन नोटिफिकेशन देखने को मिल सकता है। और आपकी बात करते हैं इसके लिए योग्यता क्या रहने वाली है, तो भाई इसके लिए तो आप जान लीजिए कि ट्वेल्थ पास आपसे लिया जाएगा और ट्रिपल सी, ठीक है, ट्रिपल सी योग्यता, ये दो अनिवार्य हो सकती हैं लेखपाल के लिए जो अभी तक संभावित हैं। और बात करते हैं इसकी परीक्षा कब होगी, तो भाई आपके जनवरी महीने के आपके 2022 में आपके इसका आपको पेपर देखने को मिल सकता है लेखपाल का, जो सबसे बड़ा आपके इसमें आप समझ सकते हैं, यही आपको अनुमान लगाया जा सकता है, ठीक है दोस्तों। तो आपको कम से कम तो भाई ये दो मंथ का समय देंगे तो आपको जनवरी में इसका EXAM समझ लीजिए लेखपाल का। तो आप तैयारी बहुत अच्छे तरीके से करिए। तैयारी करने के लिए आप हमारे Whatsapp Group से भी जुड़ सकते हैं। Whatsapp Group की लिंक डिस्क्रिप्शन में है, तो वहाँ पर आकर पढ़ सकते हैं, बिल्कुल फ्री में आपको बहुत सारे कंटेंट आपको प्रोवाइड किए जाते हैं। Whatsapp Group की लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दी है। चलिए फिर दोस्तों आपका ये वीडियो यहीं पर समाप्त करते हैं। अगले वीडियो में इंपॉर्टेंट टॉपिक के साथ फिर होगी मुलाकात। धन्यवाद, बाय बाय।